बॉनिंग इस्टुडेंट्स क्लास नाइद के सभी छात्रों को सुप्रबाद माकल ल्याने का पब्ली विश्पुल से मैं इनके शर्मा आज हम एक नए विशे की और बढ़ते हैं आज का हमारा विशे है क्लास नाइद में वाक्य भेद वाक्य भेद हमारे सिलेवस में ये चार नमर का हमारे लिए एक टॉपिक है और वाक्य भेद पिछली कर्शों में अर्जित ज्यान के अधार पर ऐसा माना जा सकता है कि आप सब ने वाक्य को बहुत अच्छे से पढ़ा है वाक्य क्या होता है यह आपको मालूम होगा फिर भी हम थोड़ी सी चर्चा आप वाक्य के बारे में करेंगे और उसके बाद पर वाक्य के हमारा ये जिले वसे हैं तो वाक्य किसे कहते हैं यह आपको मालूम है जा यह इसके पहले परिक्षा नीजा ने अर्थाक वाग्य सब्दों का एक समुन होता है यह पहले विसिस्ता वाग्य की और केवल सब्दों का समुन मात्र वाग्य नहीं हो सकता जब तक कि उसका कोई ना कोई अर्थ या कुण अर्थ प्रकट ना होता हो तो इन दो विशिस्ताओं के अधार पर हम वाक्य की जो परिभासा अब तक हमने जानी है वो ये है कि शब्दों का एक सार्थक समून वाक्य कहलाता है जो अपना पूर्ण आर्थ प्रकट कर रहा हूँ तो वाक्य हमने अभी तक इतना पढ़ा है आप सबने वाक्य की ये परिभासा पढ़ी है कि शब्दों का एक ऐसा विवस्थी और सार्थक में जो अपने आप में पूर्ण आर्थ प्रकट करें वो वाक्य कहलाता है वाक्य की परिभासा को जान लेने के बाद जैसे कि हम ने अभी पूचने वर फक्रशान में पढ़ा है कि मेरा नाम राम है अब इसमें एक दो टीन चार चार सब्द है और ये सब्दों का समूण ही मिलकर के एक वाक्य का निर्मान कर रहा है तो वाक्य सब्दों के उस समूण को कहा जाता है जो अपना पूर्ण अर्थ प्रकट करता है वाग एको जान दोने कि बाद हमारा टॉपिक है अग्रा में पिरला चरण है इसके बारे में कि आखिर वाग के भेद कितने होते हैं कौन कौन से होते हैं ये पढ़ता है और नाइम और तेंथ हमारी हाई सुडिय के सिलेबस में वाग के बेद को जो दो अलग-अलग आधार है इसे पढ़ने के उस अधार पे वरगी कृत किया गया है दिवाइट कर दिया गया है वाख्य के भे दो अधार पढ़े जाते हैं और समझे जाते हैं एक इसका पहला चनल है अर्थ के अधार वाख्य के कि आखें वाक्त का क्या अर्थ निकल रहा है तो अर्थ के द्रिष्टे से वाक्त के कितने भेद होते हैं यह हमारा लाइट्वेर से लेवर से और इसका एक और अधार है वाक्त के पहना और दूसरा अधार है इसका रचना की द्रिष्टे से तो रचना के आधार पर भी वाक्टों के भेद हमें पढ़ने हैं लेकिन हूँ हमारे अगली क्लास अथार, दस्ट्री क्लास का पुशे है हमारा आग्य का topic है वाक्ट में रच अर्थ के अधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं, कौन कौन से ये भेद हैं यह हम आज प्लस्वाण पढ़ने वाले हैं." वाक्ट में अर्थ के अधार अब आपने यह समझ लिया होगा कि अर्थ और रचना ये दो अधार क्यों तेह किये हैं किसी भी विशेव को भली प्रकार से समझने के लिए अच्छे से समझने के लिए ये आवश्यक है कि उसका गहराई से अधिन किया है और जब ये पाया जाएंगे तो इनके अधार अधा बनाई जाने चाहेंगे ताकि अवस्त रहोख कर सके इस द्रिष्टी से अर्थ और रचना जब वाकियी का दिरबार किया जाता है उसे ये बताना जो है एक अलग अधार हो जाता है इसलिए दो अलग-अधार देखिए गए एक रचना के अधार पर और एक अर्थ के अधार पर आज हम अर्थ के अधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं ये जाने हैं तो अर्थ के अधार पर वाक्य के कुल आठ भेद पाय जाते हैं कुल आठ पकार जो हैं अर्थ के अधार पर माने गए हैं वाक्य भेद अब इतक हमने जो पढ़ा है उसके अधार पर ये कहा जा सकता है कि हमने वाक्य की परिभासा पढ़ी वाक्य कैसे बनता है ये पढ़ा और वाक्य की परिभासा को जानने के बाद अर्थ के आधार पर वाक्य भेद क्या है ये हमने समझा कि अर्थ जो अर्थ प्रकट हो रहा है कोई भी वाक्य आखिर उससे कौन सा अर्थ निकल कर आ रहा है उसे आधार पर ये वर्गी करण किये गये हैं, कि अर्थ के आधार पर वाक्य के कुल आठ भेद हम पढ़ने जा रहे हैं, कौन-कौन से ये आठ भेद हैं, इसे हम जानते हैं, आज की प्लास ने, तो अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं, ये हम जानते हैं, विधान आर्चक या इसे हम विधान वाचक वाक के भी कहते हैं, जिसमें एक ही एक पुरे क्रिया के होने का हमें पता चलता है, जिन वाकतों से किसी बात के होने का पता चलता है, कोई विधान निश्चित होता हो, उसे विधान वाचक कहते हैं जैसे बच्चा तहल रहा है, प पाट पर जिसमें पुरा पुरा पता चलता है उसे हम विधान आर्थक, विधान वाचक या विधान सुचक विधान आर्थक अपने इसमें कहा विधान अर्थ के अधार पर है विधान वाचक या विधान सुचक वाक्य भी इन्हें हम कह सकते हैं दूसरा वेज़ होता है निशेद हार्थक, निशेद अर्थक, अर्थात निशेद माने मना, मनाही उत, जिससे हमें किसी नेगेटिव फाम में मना करने का रिस्टिक्शन्स का पता चलता हो, प्रतिबंद का पता चलता हो, तुम्हें वहां नहीं जाना है, कोई यहां नहीं आ इस तरह का जिसमें नहीं का फाब ह, नेगेटिव फार्म में उसे हम निसेदवाचर्थ, निसेदसूचर्थ या निसेधर्थ वाकर कहते हैं, तो अर्थ क्या धारपर हमारा, यह दूस्रा वाकर को है निसेधर्थ Mγedha Trat Smra इसके बार चोतह इसके प्रश्नार्थत अब प्रश्न तो आप सभी जानते हैं कि जिस वाके में कुछ पूछने का हमाऊ सवाल किया गया हूँ ऐसे अर्थ जन निकलते हैं किसी वाके से उसे हम प्रश्नार्थत प्रश्न सूचर या प्रश्न वाचक वाग के कहते हैं जैसे तुम इतनी देर से क्यों आएं तुम अभी तब कहां थे क्या तुम्हारी कोई समस्या है क्या आप बैसे किसी को वाग की के बारे में पता है तो जिस वाग के से प्रश्न करने का पता चलिए प्रश्न के होने का बोध होता हो, उसे हम प्रश्नातर या प्रश्न वाचक वाक्य कहते हैं, आ रहा होगा आपनों समझ में, इसके बाद हम बढ़ते हैं आगे, आग्यातर वाक्य, वाक्य कहते हैं जब हम अर्थ के अधार पर देखते हैं, तो कुछ वाक्य ऐसे प्यूते हैं जिसमें कुछ आदेश दिया जा रहा होता है, आग्या सुचक वाग की बते हैं, उन्हें हम आग्या वाचक वाग की कहते हैं, कि कृप्या सभी सान्त हो जाए, बार-बार आपने देखा होगा कि आपको टीचर्स भी बार-बार वांग करते हैं, तो इतने भी तरह के वाग्तो का वो प्रियोग करते हैं जाओ कमरे में जाकर पड़ो उसे तुम तंग मत करो तो जिसमें आज्या देने का भाव हो जिसमें आदेश दिया गया हो जिसमें आदेश दिया गया हो जिसमें आदेश देने का भाव नहीं दोता है उसे हम आज्या थक आज्या सुचर या आज्या वाचक वाक्य कहते हैं, इसके बाद हमारा अगरा पांचवा भेद है, संदेहाथ, संदे, ब्रह्म, शंका या आशंका या प्रयावा चीज़ के जानते हैं, कि जहां पर doubt हो, किसी चीज़ की संका के बारे में बताया घया हो, या किसी वाक्य चे ये पता चलता हो कि ऐसी संका की जा रही है, जिन वाक्य को में कारे के होने में संदेह हों, या उसकी संभौन gracious की जाती है उसे हम संदेह सुचक, संदेह वाचक या संदेहाथ ठक वाकिन कहते हैं इसका एक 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 एकस्पा पूम दिखते हैं लगता है वो नहीं आये यह नहीं आये आने या नहीं आने में एक संदेह शंका है सायद पिता जी आज जल्दी आजाए अब तक तो वह काम कर चुका होगा इन तीनों ही उदाहरों में हम देखते हैं कि काम के बारे में कोई निश्चित बात नहीं कहीगे कि सायद पिता जल्दी घर आजाए अब तक तो ये काम दो चुका होगा या लगता है वह आज नहीं है, हो सकता है आज वारिस हो जाए, हो सकता है आज वर्सा हो जाए, तो ये इस तरह के जहां हमें वाकिन देखते हैं कि जिसमें कि कोई क्रिया होने की या काम होने की संभावना विर्थ की गई हो, तो वहां पर होता है संदेह, जब कारे की बारे मे कुछ वाकित संदे संदे में भी नहीं होते हैं कुछ वाकित संदे में भी नहीं होते हैं कुछ वाकित समझshet आता है जो होता है संकेत अर्था अर्था जो संकेत किया है अधहार अधार किया गया इसे वाक्तों को अल कट लग दिया गया है जिसे हम जानते हैं संकेत आर्थर या संकेत सुचर शक्तों के नाम से, जिन वाक्षों में क्रिया का होना, इसकी प्रिमासा जब हम लिखने जाते हैं, पढ़ने जाते हैं, कि जिन वाक्षों में क्रिया का होना किसी सर्थ पर अधारित होता है, drink, hundred, five किसी चीज़ पर आधारित होती हूँ, कुछी एक सर्व के सान, तब यह ऐसे वाक्यों को हम कहते हैं, कि यह संकेत सूचक है, अर्था संकेत आर्थक वाक्य है, एक एक जाम्पल हम इसका देख लेते हैं, कि अगर तुम, अगर तुम कारे पहले कर लेते, तो यह परिशानी ना अगर तुम ने ठीक से पढ़ा होता, तो नाइत में तुमारे अच्छे मांस आते हैं, या तुम नवे में तुमारे अच्छा परिणाम आता है, अगर यह जो एक संकेत हैं, ऐसे वाक्यों को हम संकेत सूचक वाक्य कहते हैं, यदि बारिस जादा होगी, एक और हम दार्ण यदि तुम्हें कापता से काम करोगे, तो तुम्हें सफलता अवश्य मिलेगी, अगर आप पूरी इमानदारी से परोगे, तो नौमे में तुम ही प्रथम आओगे, तो एक बात जब दूसरी बात के संकेत पर निर्भर होती हो, तो अर्थ के तुरी अधार परिण से संकेत संकेत वाचक वाँ के कहते हैं, सात्वा भेन हमारा इसके बाद जो अग्रव नेश्ट है, एक्छा ठक, अब आपने एक्छा और अर्थ ये दो बातों को चोड़ करके समझे लिया होगा, एक्छा ठक वाँ के जिसमें कोई एक्छा प्रकट की गई हो, ऐसे वाँ कोई मन के जिसमें हमारे कामना की गई होगे से एक्छा सुचक वाँ के हमें से कहते हैं, एक्छा सुचक, एक्छा वाचक या एक्छा ठक वाँ के इसकी परिवासा में इस तरह से बता सकते हैं कि जिन वाँक्तों में एक्छा करना या कामना का भाव पर कट होता हो, उन्हें हम एक्छ इस आर्थक वाक्य कहते हैं कि जैसे चलो, चलो घुनने चलते हैं, कास इस प्रत्योगिता में जीत हासिर हो जाती है, इश्वत तुम्हारा जीवन मंगल मैं हूँ, इस तरह की जहां भी इक्छा प्रकट की जाती हो, ऐसे वाक्यों को हम इक्छा सुचक, इक्छा वाचक या इ अब अंति, आठ्मा जो भी है, हमारे अर्थक अधार परवाक्य भी जाते हैं, विश्मयादी बोधक या विश्मयार्थक वाक्य, विश्मे से बना हुए ये शब्त है, बड़ा सरल्चा, कि जिसमे विश्मे का भाव प्रकट उता हो जिन वाक्यों से, विश्मे का रत है, चौक जाना, अचानक से, जिन वाक्यों में हमें विश्मे, हार्थ, सोग, घ्रिना अधी का भाव प्रकट होता हो, जिससे का नम अचामीत हो जाएं, आश्चरी के सांथ हमें, अच, ओ, हाय, वाक, जिसमे हम चौक परें, ऐसे बहुत से वाक्यों मेरे पढ़ने में आते हैं जिसका तो हमारे विश्मे को प्रकट करता है, हमारे मन में उठने वाले हर्थ, सोग, घ्रिना या उट्सा के भाव को प्रकट करता है, अच्छा, ये हो गया, तो ऐसे विश्मे के भाव को प्रकट करने वाला जो वाक्यों होता है, उसे हम विश्मे आतक वाक्यों, कहते हैं शेही उदारन आम इसका देखते हैं कि वाह किया खोब कही मैं भारत मैं शे जिर आ है कितना सुंदर बुजन है शिय कोपी कितनी गंदे तुम्स रेटिंग में लिकाया कितना खराब लैटिंग है तुम्हारी कितना खराब लेखन तुम करते हो ओ, तुम्हें बहुत चोटा है, वाह, उसने प्रथमिस्थान प्रात किया, तो इस तरह से जितने भी हमारे मन के आश्चर चकित कर देने वाले बहुत जिससे हैं प्रकट होते हूं, उन वाकों को हूं, विस्मयादिब उधर, विस्मयार्थर या विस्मयादिब सूचर वाह क कहते हैं, तो प्यारे मत्यों इस प्रकार आज हमने कच्छा नौमी में हमारा जो एक महत्पूर से लेबस था, वाक भेव, अर्थ क्या धारवर, इसके बारे में जाना, आसा है कि आप समने बहुत अच्छे से इन आटों बेदों को पुढ़ा होगा, समझा होगा, फिर से हम मिलें अगले क्लास में,